स्वागत है दोस्तों Tricks ka adda में फिर से आप सभी का एक बार स्वागत है। आज हम लोग देखने वाले हैं इकोनॉमिक्स के बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक को हम लोग देखते हैं, बेरोजगारी को, यानी unemployment. इससे बहुत सारे क्वेश्चन आता है और हम लोग को समझ में नहीं आने के वजह से इस क्वेश्चन को या तो हम लोग छोड़ देते हैं या गलती कर बैठते हैं एग्जामिनेशन में। तो आज के बाद मैं वादा करता हूं कि आज तक आपको अगर कंफ्यूजन होता है तो आप यह वीडियो को पूरा देखिए, बीच में छोड़ने का प्रयास नहीं कीजिएगा। अगर ये वीडियो को आप पूरा देख लेते हैं तो आज के बाद आपसे क्वेश्चन, एक भी क्वेश्चन इससे संबंधित नहीं छूटेगा। तो दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। तो देखिए सबसे पहले बेरोजगारी को इंग्लिश में तो हम unemployment हम लोग कहते हैं, उसको समझ लिए। अब देखिए कि बेरोजगारी होता क्या है, समझिए। अगर क्वेश्चन अगर सबसे पहले डिफिनेशन का ही अगर चर्चा अगर कर लिया जाए कि बेरोजगारी क्या होता है, तो बेरोजगारी हम लोग देखते हैं यानी जिसके पास योग्यता, क्षमता और इच्छा परंतु काम न मिले तो उसी को बेरोजगारी कहते हैं। जिसके पास मान लिया जाए कि योग्यता भी है यानी क्वालिफिकेशन भी है, क्षमता भी यानी उसके पास कार्य करने की क्षमता भी है और इच्छा भी यानी उस वह चाहता भी है कि मैं काम करूं और उसे काम अगर न मिले तब उसको क्या कहेंगे, बेरोजगारी कहेंगे, unemployment कहेंगे। ऐसा नहीं कि डिग्री भी नहीं है या कुछ उसके पास योग्यता नहीं है और उसको जॉब नहीं मिल रहा तब उसको हम लोग बेरोजगारी कहेंगे, ऐसा नहीं होगा। यानी अगर कोई मान लीजिए कि किसी व्यक्ति को योग्यता है, क्षमता है, लेकिन उसको इच्छा नहीं है कार्य करने का, अगर घर पर बैठा हुआ है तो उसको बेरोजगारी हम लोग नहीं कहेंगे। लेकिन अगर जिसके पास योग्यता, क्षमता और इच्छा तीनों है और वह उसको अगर कार्य अगर नहीं मिल रहा है तब उसको हम लोग क्या कहेंगे, बेरोजगारी कहेंगे, तब वह बेरोजगार की श्रेणी में आएगा। देखिए यानी भारत में अगर क्वेश्चन अगर किया जाए कि भारत में बेरोजगारी संबंधी आंकड़े कौन जारी करता है तो एनएसएसओ के द्वारा जारी किया जाता है। क्वेश्चन अगर किया जाए कि भारत में बेरोजगारी संबंधी आंकड़े कौन जारी करता है तो एनएसएसओ। अब देखते हैं कि इसका पूरा नाम क्या होता है, तो नेशनल सैंपल सर्वे ऑर्गेनाइजेशन होता है। क्या होता है, नेशनल सैंपल सर्वे ऑर्गेनाइजेशन होता है, एनएसएसओ का पूरा नाम होता है। अब देखिए कि इसका स्थापना किस वर्ष हुआ था, तो इसका जो स्थापना हुआ था वह 1950 में हुआ था। स्थापना कब हुआ था, तो 1950 में हुआ था इसका स्थापना। अब देखिए कि इसका मुख्यालय कहाँ में है, इसका मुख्यालय नई दिल्ली में है। समझिए इसका मुख्यालय कहाँ में है, तो नई दिल्ली में है। अगर क्वेश्चन अगर किया जाएगा कि इसका सांख्यिकी मुख्यालय कहाँ है, अगर ऐसे ही अगर मुख्यालय का सिर्फ अगर चर्चा अगर किया जाएगा कि कहाँ में एनएसएसओ का मुख्यालय है तब नई दिल्ली में है। लेकिन सांख्यिकी मुख्यालय का अगर चर्चा अगर किया जाएगा तब वह कलकत्ता में है, ध्यान दीजिएगा। अगला पॉइंट है कि देखिए कि यह किसके मंत्रा किस मंत्रालय के अधीन होता है। अगर क्वेश्चन अगर किया जाए कि यह किस मंत्रालय के अधीन होता है तो देखिए गृह मंत्रालय। अगर क्वेश्चन अगर किया जाएगा कि एनएसएसओ किस मंत्रालय के अधीन आता है तो गृह मंत्रालय के द्वारा इसको नियंत्रित किया जाता है।
अगला पॉइंट देखिए कि जनसंख्या के प्रकार, यानी हमारे जो देश की जो जनसंख्या है यह दो प्रकार का है, एक कार्यशील है और एक गैर कार्यशील है। समझिए, अब कार्यशील कौन होगा, गैर कार्यशील कौन होगा, तो देखते हैं, यानी पंद्रह वर्ष से लेकर के चौंसठ वर्ष के बीच में जो भारत की जो आबादी है ये क्या होगा, तो कार्यशील होगा। इसको हम लोग कार्यशील के श्रेणी में रखेंगे। लेकिन पंद्रह वर्ष से कम और चौंसठ वर्ष से अधिक का जो व्यक्ति है इसको हम लोग गैर कार्यशील के श्रेणी में रखेंगे। ऐसा नहीं कि सभी कार्यशील ही होगा भारत का पूरा जनसंख्या, ऐसा नहीं है। पंद्रह वर्ष से लेकर के चौंसठ वर्ष के बीच में जो होगा वो कार्यशील होगा। अब देखिए ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, समझिए, यानी बेरोजगारी के प्रकार क्वेश्चन जो अधिकतर आता है वो यहीं से आता है, यानी बेरोजगारी के प्रकार से ही आता है कि कौन सा बेरोजगारी है और क्या है। तो सबसे पहले देखते हैं कि बेरोजगारी कैसी समस्या है। अगर क्वेश्चन अगर यही अगर कर दिया जाए कि बेरोजगारी जो समस्या है वो कैसी समस्या है, ऑप्शन में आपको दे दिया जाए सामाजिक है कि आर्थिक है, यानी सामाजिक समस्या है कि आर्थिक समस्या है कि दोनों है, तो यह दोनों है। अगर क्वेश्चन अगर किया जाए कि बेरोजगारी कैसी समस्या है तो सामाजिक और आर्थिक समस्या दोनों के अंतर्गत आता है। अब देखिए कि बेरोजगारी को हम लोग देखते हैं कि कितना प्रकार के बेरोजगारी पाया जाता है। जो जो इंपॉर्टेंट है और एग्जामिनेशन में आता है उन सभी को हम लोग देखते हैं आज। अगर ये वीडियो आप पूरा अगर देख लीजिएगा तो आपको कभी भी दिक्कत नहीं होगा। तो दोस्तों देखिए, यानी अदृश्य, प्रच्छन्न और छिपी हुई बेरोजगारी, समझे, सब एक ही है। अदृश्य कहे, प्रच्छन्न कहे या छिपी हुई बेरोजगारी कहे, तीनों एक ही हैं। अब देखिए कि यह कैसा बेरोजगारी है, तो किसी व्यक्ति के रहने या न रहने से कोई समस्या न हो तो उस बेरोजगारी को हम लोग प्रच्छन्न बेरोजगारी कहेंगे। समझे क्या, यानी कोई भी व्यक्ति रहे या न रहे, काम पर कोई इफेक्ट ना पड़े, तब उसको हम लोग प्रच्छन्न बेरोजगारी या छिपी हुई बेरोजगारी कहेंगे उसको, समझे। तो देखिए तो देखिए यह जो बेरोजगारी है सबसे अधिक जो उत्पन्न होता है वो किस चीज में, तो कृषि क्षेत्र में होता है, समझे। अगर क्वेश्चन अगर किया जाएगा कि इस जो होता है यह जो बेरोजगारी है वो किस क्षेत्र में, तो कृषि क्षेत्र में। क्वेश्चन अगर किया जाएगा कि कृषि क्षेत्र में कौन सी बेरोजगारी होती है, तो ये प्रच्छन्न बेरोजगारी होती है। अब देखिए कि कृषि क्षेत्र में होता है तो इसे होता है क्या, मान लिया जाए कि अगर एक बीघा में होता है बीस कट्ठा, समझिए, अगर बीस कट्ठा में मान लिया जाए कि अगर दस मन अगर चावल होता है, अगर एक बीघा में यानी बीस कट्ठा में अगर दस मन चावल होता है, इसमें अगर पांच व्यक्ति अगर काम कर रहे हैं और दो व्यक्ति अगर और अगर आ जाता है तो ऐसा थोड़े होगा कि इसमें और जुट जाएगा दो मन, ऐसा तो होगा नहीं। यानी जो उसका कैपेसिटी है खेती का वही होगा। यानी कोई भी या दो व्यक्ति अगर इसमें से चला भी जाएगा, पांच की जगह तीन ही अगर आदमी अगर कार्य अगर करता है तब भी यहाँ पे क्या होगा, तो दस ही मन वहाँ पे धान या जो चावल होता है जो होगा, समझे। तो इससे जाने से कोई भी या आने से कोई भी समस्या न होता है, तो इसी बेरोजगारी को हम लोग प्रच्छन्न बेरोजगारी या छिपी हुई बेरोजगारी या अदृश्य बेरोजगारी हम लोग इसको कहते हैं।
अगला देखते हैं मौसमी बेरोजगारी। तो मौसमी बेरोजगारी यानी इस तो नाम से ही पता चला कि मौसम के साथ जो बेरोजगारी उत्पन्न होता है उसी को हम लोग मौसमी बेरोजगारी कहते हैं। अब देखिए कि मौसमी बेरोजगारी है क्या, तो मौसमी बेरोजगारी यानी मौसम चेंज हुआ और उसका जो रोजगार था वह बंद हो गया, तब बेरोजगार हो गया, तब क्या होगा मौसमी बेरोजगारी। जैसे गन्ने का जूस बेच रहा है, समझे, गन्ने का जूस तो सिर्फ गर्मी में बेचा जाता है, जैसे ही ठंडा आया उसका बिजनेस समाप्त हो गया, तब उस समय जो बेरोजगारी होगा वो क्या होगा, तो वह गन्ने का व्यवसायिक जो है उसको बेरोजगारी होगा जो मौसम संबंधी होगा, यानी मौसमी बेरोजगारी होगा। कोई मान लिया कि घड़ा बेच रहा है तो गर्मी के दिन में तो ठंडा पानी पीने के लिए लोग घड़ा खरीदेंगे, लेकिन ठंडा के दिन में नहीं खरीदेंगे, तो बेरोजगार हो जाएगा। इस वजह से मौसमी बेरोजगारी उसको कहा जाएगा। अगला हम लोग देखते हैं घर्षणात्मक बेरोजगारी, यानी घर्षणात्मक बेरोजगारी क्या है, तो एक नौकरी छोड़ने के बाद दूसरी नौकरी को लगने में जो समय लगता है उस बेरोजगारी को घर्षणात्मक बेरोजगारी कहते हैं। अगर क्वेश्चन अगर किया जाएगा कि घर्षणात्मक बेरोजगारी कौन से देश में होता है, तो ये विकसित देशों में होता है। और होता है क्या, तो यानी एक नौकरी में मान लिया जाए कि कोई व्यक्ति अगर एक नौकरी छोड़ दिया और दूसरा नौकरी करने जा रहा है, और बीच का जो समय है इस दरमियान में जो खाली जो समय है इसमें जो बेरोजगारी उत्पन्न होगा उसी को हम लोग घर्षणात्मक कहते हैं। और ये सिर्फ जो होता है विकसित देशों में होता है। विकासशील देश में तो एक नौकरी तो मिलना मुश्किल रहता है और छोड़ करके कोई दूसरा नौकरी करता है बहुत कम ऐसा होता है, इस वजह से यह ज़्यादातर जो होता है विकसित देशों में ही होता है। इस वजह से अगर क्वेश्चन के किया जाए कि घर्षणात्मक बेरोजगारी जो होता है वो कैसे देशों में होता है, तो विकसित देशों में होता है। अगला पॉइंट देखिए chkriye berojgari. अब chkriye berojgari क्या है, तो उपयोग में कमी के कारण वस्तु की मांग का न होना, इस वजह से जो बेरोजगारी उत्पन्न होता है उसे chkriye berojgari कहते हैं। मान लीजिए कि कोई फैक्ट्री स्थापित है, यहाँ मान लीजिए कि 100 व्यक्ति काम कर रहे हैं। अब मान लीजिए कि इस वस्तु का अगर व्यक्ति का अगर मांग अगर घट जाएगा तब इसमें से उत्पादन भी घटेगा, और जब उत्पादन घटेगा तब यहाँ से व्यक्ति का भी हटाया जाएगा, समझे। मान लिया जाए कि अब उत्पादन अगर घटाया जाएगा कंपनी के द्वारा तो व्यक्ति को भी हटाया जाएगा, तो जो बेरोजगार इस वजह से जो बेरोजगार व्यक्ति होंगे उसको जो कहा जाएगा chkriye berojgari के श्रेणी में आएगा। अगला देखिए alp berojgari. alp berojgari यानी किसी व्यक्ति के कार्य क्षमता के अनुसार रोजगार न मिलता है तो उसे alp berojgari कहते हैं, और ये जो होता है अविकसित देशों में होता है, समझे। तो alp berojgari उसी को कहते हैं यानी कार्य क्षमता के अनुसार उसको रोजगार न मिलना। मान लीजिए कि योग्यता बहुत अधिक है, एम ए कर लिया है और उसको नौकरी अगर चपरासी का अगर मिल गया है, समझे, चपरासी का, तो योग्यता के अनुसार तो उसको नौकरी नहीं मिल पाया है, इस वजह से उसको जो कहा जाएगा उसको alp berojgari कहा जाएगा। ये अविकसित देशों में होता है। अविकसित देशों में बेरोजगार बहुत अधिक होता है, इस वजह से जो छोटे-छोटे जॉब में भी योग्यता, अच्छी अच्छी योग्यता पा करके छोटे-छोटे नौकरी करना पड़ता है अविकसित देशों में। तो alp berojgari का अगर चर्चा अगर किया जाएगा तो हम लोग लिखेंगे कि यह यानी कार्य क्षमता के अनुसार काम का न मिलना, संरचनात्मक बेरोजगारी। अगर क्वेश्चन अगर किया जाए कि संरचनात्मक बेरोजगारी क्या है, तो औद्योगिक क्षेत्रों में परिवर्तन के फलस्वरूप जो बेरोजगारी उत्पन्न होता है उसे हम लोग संरचनात्मक बेरोजगारी कहते हैं। ये किसमें होता है? तो विकासशील देशों में होता है। अब देखिए कि औद्योगिक क्षेत्रों में परिवर्तन कैसा होता है, तो जॉब कैसे जाता है। देखिए यहाँ पे मान लिया जाए कि एक फैक्ट्री है, यह कलम बनाने का फैक्ट्री है। अब मान लिया जाए कि यहाँ पे यहाँ पे दिन भर में एक हज़ार कलम बना रहे हैं। मान लिया जाए कि एक फैक्ट्री है, एक फैक्ट्री है, अब यहाँ पे दिन भर में पचास आदमी मिल करके एक हज़ार कलम बना रहे हैं। कलम का एक फैक्ट्री है, अब पचास व्यक्ति मिल करके दिन भर में एक हज़ार कलम बना रहे हैं। अब मान लिया जाए कि यहाँ पे एक मशीन का प्रयोग किया गया, अब मशीन के प्रयोग से दस व्यक्ति की मदद से ही दिन भर में एक हज़ार कलम बना दिया जा रहा है, तो यहाँ पे चालीस व्यक्ति को तो छटैया होगा, समझे, यानी चालीस व्यक्ति तो इससे बेरोजगार होंगे, चालीस व्यक्ति को इस कंपनी से हटाया जाएगा, क्योंकि काम कितना का है, दस ही व्यक्ति का है, एक हज़ार कलम बना दे रहा है, समझे। तो इस तरीके से जो बेरोजगारी उत्पन्न होता है, तो इस तरीके से जो बेरोजगारी उत्पन्न होता है उसको हम लोग संरचनात्मक बेरोजगारी कहते हैं। हम लोग देखते हैं फिलिप वक्र को। तो दोस्तों अगर ये वीडियो आपको अच्छा लग रहा है तो हमारे वीडियो को लाइक कीजिए और हमारे चैनल को, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। और अब अगर आप चाहते हैं तो इसी तरह मैं इकोनॉमिक्स का अगर और भी अगर वीडियो लाऊं तो हमारे कमेंट बॉक्स में जाकर के जरूर बताएं और अपने दोस्तों के पास शेयर कीजिए, समझे। तो देखते हैं फिलिप वक्र को हम लोग। तो बेरोजगारी की दर तथा मुद्रा स्फीति की दर के मध्य जो अल्पकाल में जो विपरीत संबंध दर्शाता है, यानी बेरोजगारी दर तथा मुद्रा स्फीति दर के मध्य काल में इसको विपरीत संबंध दर्शाता है, उसको क्या कहते हैं, फिलिप वक्र उसको कहते हैं। अब देखेंगे हम लोग इसको समझने का प्रयास करेंगे, इससे बहुत सारा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है। तो इस डायग्राम को अगर आप समझ लेते हैं तो आपको दिक्कत नहीं होगा। तो इस डायग्राम को समझने का प्रयास आप लोग कीजिएगा। तो दोस्तों देखिए, सबसे पहले यह ग्राफ बनाया हुआ है, यानी अगर इधर जो दर्शाया गया है यह unemployment रेट को दर्शाया गया है, समझिए, जिसको यूआर से दर्शाया गया unemployment, unemployment रेट को, और इधर जो दर्शाया गया है वो इन्फ्लेशन रेट को आईआर से दर्शाया गया है, जिसको मुद्रास्फीति दर कहते हैं। अब क्वेश्चन अगर किया जाएगा कि अगर एम्प्लॉयमेंट रेट अगर अधिक होगा तो मुद्रास्फीति की दर क्या होगी, समझे। तो मुद्रा अगर एम्प्लॉयमेंट रेट अगर बेरोजगारी की दर अगर अधिक होगा तो मुद्रास्फीति यानी पैसा तो कम ही कमाएंगे लोग, समझे। अगर बेरोजगारी अगर बढ़ेगा तो व्यक्ति के पास तो पैसा कम ही होगा। तो अगर जैसे जैसे मान लिया जाए कि एम्प्लॉयमेंट रेट यहाँ है, तब ये क्या है, इन्फ्लेशन रेट यहाँ पे, यानी मुद्रास्फीति दर यहाँ है। जैसे मान लिया जाए कि अब यहाँ पे हो गया, यानी यहाँ पे जो एम्प्लॉयमेंट रेट और अधिक हो गया तो यहाँ पे जो मुद्रास्फीति दर होगा जो और क्या होगा, कमेगा, क्योंकि व्यक्ति के पास पैसा क्या हो जाएगा, कमेगा। समझ रहे हैं? यानी अगर एम्प्लॉयमेंट रेट अगर अधिक होगा तो मुद्रास्फीति की दर क्या हो जाएगा, कमेगा, यानी व्यक्ति के पास पैसा कमेगा। लेकिन unemployment रेट अगर कम होगा, जैसे बेरोज बेरोजगारों की संख्या अगर कमेगा तो इन्फ्लेशन रेट अधिक होगा, यानी पैसा आएगा तो मुद्रास्फीति की दर अधिक होगा। समझे? तो अगर बेरोजगारी हटेगा तो मुद्रास्फीति की दर तो स्वतः ही कम होगा। समझे? तो इसको आप लोग ध्यान रखिएगा, इस डायग्राम से बहुत सारा क्वेश्चन इंपॉर्टेंट बनता है। देखिए कि इससे संबंधित और भी एक पॉइंट है, भगवती समिति। अब देखिए कि भगवती समिति क्या है, तो भगवती समिति का सबसे पहले स्थापना देख लेते हैं कि कब हुआ था, तो 1973 में हुआ था। अब बेरोजगारी मापने के लिए ये बनाया गया था। अगर क्वेश्चन अगर किया जाए कि बेरोजगारी मापने के लिए जो समिति बना था वो कौन सी समिति था, तो भगवती समिति था। स्थापना कब हुआ था, तो 1973 में हुआ था। और ये किस लिए, तो बेरोजगारी को मापने के लिए। अब यह धारणा कितने दिया था, तो ये तीन प्रकार का धारणा दिया था, यानी बेरोजगारी को जारी करने के लिए, यानी किस तरीके से बेरोजगार घोषित किया जाएगा, तो तीन तरीके का अवधारणा दिया गया था इनके द्वारा, भगवती समिति के द्वारा। अब देखिए कि तीनों है क्या, तो एक सामान्य स्थिति, चालू दैनिक स्थिति और चालू साप्ताहिक स्थिति, ये तीन प्रकार का दिया गया था। तो देखिए यदि किसी व्यक्ति को अगर सालों भर काम न मिलता है तो सामान्य स्थिति होगा, समझिए। अगर किसी व्यक्ति को अगर सालों भर में कोई भी काम अगर नहीं मिलता तो समान स्थिति होगा। दूसरा देखिए चालू स्थिति, यदि किसी व्यक्ति को चार घंटे काम सिर्फ मिलता है, समझिए चार घंटे काम मिलता है और भी और काम नहीं मिलता है, तो दिन भर में जो समिति जो बनाया गया यानी बेरोजगार के श्रेणी से जो बाहर जो रखा गया है वह कम से कम दो सौ तिहत्तर दिन तक, दो सौ तिहत्तर दिन उसको जो कम से कम काम मिलना चाहिए छः से आठ घंटा का, समझिए कितना, तो छः से आठ घंटा तक काम मिलना चाहिए, लेकिन उसको काम कितना मिल रहा है, चार घंटा से कम मिल रहा है, तो ये भी एक प्रकार का बेरोजगार के श्रेणी में ही लाया जाएगा, समझिए। तीसरा देखिए कि चालू साप्ताहिक स्थिति, यानी सप्ताह के कुछ ही दिन इसको कार्य मिलता है परंतु हमेशा नहीं, यानी सप्ताह के सातों दिन कार्य नहीं मिलता है, चाहे तो एक दिन मिलता है, न तो दो दिन मिलता है, न तो तीन दिन मिलता है। तो इस तरीके से जो बेरोजगारी होगा वो क्या होगा, तो चालू साप्ताहिक स्थिति। तो दोस्तों आज ये वीडियो हमारा जो था इकोनॉमी से संबंधित वीडियो था, बेरोजगारी से यानी unemployment से संबंधित वीडियो था। आपको कैसा लगा है हमारे जाकर के कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के बीच अधिक से अधिक शेयर कीजिएगा ताकि मैं और भी नए नए वीडियो लाते रहूँ। धन्यवाद, जय हिंद।